नमस्कार, हिंदी आचार्य की इतिहास की सीरीज में दोस्तों आज हम महाकवि कालिदास जी के बारे में जानेंगे। इनका जन्म कब हुआ इसको लेकर इतिहासकारों में मतभेद है बच्चों। कुछ इतिहासकार इन्हें जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य हैं, जो गुप्त सम्राट थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, उनके समय का बोलते हैं, यानी कि ईसा से सत्तावन वर्ष पूर्व उन्होंने विक्रम संवत भी चलाया था। और दूसरे जो इतिहासकार हैं उन्हें वो चतुर्थ शताब्दी ईस्वी में से मानते हैं। तो जो भी हो, ये प्राचीन कवि हैं हमारे, महाकवि हैं और इनको भारत का शेक्सपियर भी कहा जाता है। हालांकि मुझे लगता है कि शेक्सपियर से अधिक महान इनकी जो कविताएं हैं, इनका जो काव्य है वो बहुत अधिक बढ़िया है उनका, शेक्सपियर से अधिक। और कुछ विद्वान इन्हें राष्ट्रीय कवि भी कहते हैं। तो दोस्तों अगर ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय पर हुए थे तो इसका अर्थ है कि ये साढ़े दो हजार साल पुराने हैं। और अगर ये चौथी शताब्दी ईस्वी में हुए हैं तो यानी कि ये सोलह सौ साल पुराने हैं। प्राचीन कवि हैं ये, भारत के संस्कृत भाषा के महान कवि हैं कालिदास। तो बच्चों इनके लिखे गए जो प्रमुख नाटक हैं उन्हें इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एक एक करके। नाटककार और कवि होने के अलावा वो ज्योतिष के भी माना जाता है कि वो बहुत बड़े विशेषज्ञ थे, ज्ञाता थे ज्योतिष के। उत्तर कालामृतम नामक उन्होंने ज्योतिष के का एक ग्रंथ लिखा है और ऐसा माना जाता है कि वो देवी काली को बहुत मानते थे, उनकी पूजा करके ही उनको ज्योतिष का ज्ञान हुआ, इसलिए उन्होंने अपना नाम कालिदास रख लिया। तो चलिए अब एक एक करके उनकी रचनाओं के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मालविकाग्निमित्रम् की। तो दोस्तों मालविकाग्निमित्रम् कालिदास जी की सबसे पहली रचना मानी जाती है। इसमें राजा अग्निमित्र की कहानी है और ये जो अग्निमित्र है यह एक नौकर की बेटी मालविका से उसके चित्र से प्रेम करने लगता है। जब अग्निमित्र राजा की पत्नी को इस बात का पता चलता है तो वह मालविका को, यानी कि जो नौकर की बेटी है, उसे जेल में डलवा देती है। लेकिन संयोग से मालविका बाद में पता चलता है कि वह भी कोई नौकर की बेटी नहीं, वो भी एक राजकुमारी है। तो फिर उसके बाद जो अग्निमित्र राजा है उनके मालविका के साथ में प्रेम संबंध को स्वीकार कर लिया जाता है और उनका विवाह हो जाता है। और दोस्तों ऐसा माना जाता है कि ये जो अग्निमित्र हैं ये शुंग डिनेस्टी के थे, शुंग राजवंश के हैं। पुष्यमित्र शुंग के ही परिवार में से अग्निमित्र भी हैं। अब इनकी दूसरी रचना जो कि जगत प्रसिद्ध है, इस रचना का नाम है अभिज्ञान शाकुन्तलम्। और ये जो नाटक है इसका अंग्रेजी और जर्मनी के अलावा बहुत सारी भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है। ऐसा माना जाता है कि बहुत सारे ऐसे विद्वान थे जिनको ये अभिज्ञान शाकुन्तलम् पढ़ के इतना आनंद आया कि वो अपने सिर के ऊपर इसका जो ट्रांसलेटेड वर्जन था उसको सिर पे रख के नाचने लगे गली में जाकर, इतना उनको यह काव्य में रस आया।
और इससे संबंधित एक श्लोक भी है देखिए संस्कृत में कि काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला, यानी कि कविता के जितने भी रूप हैं उनमें से सबसे सुंदर रूप तो नाटक है और नाटकों में भी सबसे सुंदर जो है वह है शकुंतला नाम का नाटक, जो कि कालिदास जी की दूसरी रचना है। और बच्चों आपको पता ही होगा कि ये जो शकुंतला नाटक है यह महाभारत के कहानी से संबंधित है, जिसमें शकुंतला नाम की कुमारी जो होती है, दुष्यंत जी से उनके साथ शादी होती है जंगल में, और फिर वो जब उनके पास महल में पहुंचती हैं तो उनको वो पहचानने से मना कर देते हैं, लेकिन अंगूठी दिखाकर फिर वो उनको स्वीकार कर लेते हैं। तो ये महाभारत की जो स्टोरी है उसके ऊपर बेस्ड है ये। अब बात करेंगे विक्रमोर्वशीयम् की। यह भी एक बहुत ही रहस्यों से भरा हुआ नाटक है। इसमें एक राजा है पुरुरवा, जो कि इंद्रलोक की अप्सरा उर्वशी से प्रेम करने लगते हैं। बच्चों यह भी जो कहानी है यह महाभारत पर बेस्ड है। यह कहानी भी महाभारत पर आधारित कहानी है, क्योंकि इसमें कौरवों और पांडवों के बहुत ही पुराने जो पूर्वज हैं पुरुरवा, उनकी कहानी है ये। उन, उनका, उनकी शादी जो हो जाती है उर्वशी के साथ में हो जाती है। इंद्र की सभा में जब वो उर्वशी को देखते हैं तो वो उनसे प्रेम करने लगते हैं और उर्वशी भी आ, मतलब आ, उन, उनके साथ प्रेम करने लगती है, तो उससे ठीक से नृत्य भी नहीं हो पाता, तो इसलिए इंद्र उसको शाप देकर उसको धरती पर भेज देते हैं। लेकिन उनका शाप ऐसा होता है कि वो आ, उस शाप की ही वजह से फिर वापस भी चली जाएगी और फिर वो वापस चली जाती है और फिर जो पुरुरवा होते हैं वो बहुत ही दुखी होते हैं। तो यह कहानी भी महाभारत में आती है और इसी कहानी महाभारत के ऊपर ही कालिदास जी ने यह कहानी लिखी है, नाटक लिखा है। अब एक नाटक है कुमारसंभवम्, यह भी बहुत ही प्रसिद्ध नाटक है कालिदास जी का। कुमारसंभवम् में कुमार जी, कुमार कौन से कुमार है? ये कार्तिकेय जी हैं। शिव पार्वती जी के जो पहले ज्येष्ठ पुत्र हैं कार्तिकेय जी, उनका जन्म कैसे होता है उसमें उन, उनसे संबंधित यह एक महाकाव्य है। यह संस्कृत के जो पांच महान महाकाव्य हैं उनमें से एक है कुमारसंभवम्। कैसे वसंत ऋतु आती है, शिव पार्वती का विवाह होता है और फिर किस तरह से उनका कुमार जी का जन्म होता है, यानी कि कार्तिकेय जी की जी का जन्म होता है। अब इसके बाद रघुवंशम की बात करेंगे। रघुवंशम भी इनके कालिदास जी ने लिखा महाकाव्य है और ये इसमें रघु वंश के बारे में बताया गया है, क्योंकि जैसे आप जानते हो कि जो भगवान राम थे वो रघु राजा के कुल के थे, तो रघु जी का जो वंश है उस उनके वंश के बारे में बताया गया है, जिसमें दिलीप, रघु, दशरथ, राम जी, कुश और बहुत सारे आगे होने वाले राजा और उनसे पहले हो चुके राजा, उनके बारे में रघु वंश के बारे में बताया गया है।
और देखिए एक मेघदूत है, यह गीति काव्य है, यह महाकाव्य नहीं, गीति काव्य है। और इसमें जैसे यक्ष जो है वो मेघों के से कैसे संदेश लेकर जाते हैं, उन्हें दूत बनाकर, यानी कि मेघ को दूत बनाकर अपने जो प्रियतमा है उनके बारे में जानकारी लेने की बात होती है मेघदूत में। और ऋतुसंहार, ऋतुसंहार में जो भी छह ऋतुएं हैं, भारत ही एक ऐसा देश है जिसमें छह की छह ऋतुएं होती हैं, उन छह की छह ऋतुओं के बारे में बताया गया है। तो बच्चों आशा करती हूँ आपको कालिदास जी के बारे में, उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में थोड़ी बहुत यह छोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी। आपको थोड़ा बहुत अब आइडिया हो गया होगा कालिदास जी की रचनाओं, उनको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। जब उनकी कहानी आपको समझ में आ गई है मोटी मोटी, तो अब आप किसी भी प्रश्न का उत्तर उनसे संबंधित आप दे सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा। इस तरह के इतिहास से संबंधित वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हिंदी आचार्य।